तो दोस्तों मेरा नाम रोहित आपका हमारी यूटूब चैनल सीखें दूस्तान पर स्वागत है जिन लोग का मैथ में कंपार्टमेंट है उन लोग के लिए मैंने एक मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो क्या है इस वीडियो को आपका एक एक सेकंड आपके लिए काफी इंपो होने वाला है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजेगा और पहली बार चैनल पर आएं तो सब्सक्राइब जरूर कर लिए क्योंकि इस तरह क्या मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो आपके लिए हमेसा लाते रहते हैं तो चलिए हम ओवरल सुरू कर देते हैं देखे पहले मैं बात करने वाला हूं चैप्टर 15 से लेकर जिन लोग का जो मैट की कंपार्टमेंट है वो देखे चैप्टर 15 जिसका नाम है प्रोबैल्टी प्रोबैल्टी में चैप्टेड चार मार्क्स के कोस्टन्स आते हैं या आ सकते हैं जैसे फोर मार्क्स के कोस्टन है जिसमें दो-दो माक्स के दो कोश्टन मुझे पूछे जा सकते हैं तब इनमें बात करते हैं एक्जामपल किस तरह के कोश्टन साते हैं प्रोवेल्टी से लगभग ता आप आपने लगभग तो सारी बुक चैप्टर्स करी रखे होंगे मगर आप साथ सा इन चीज पर ध्य कि कौन को से कितने करड होते हैं डीन करल सकते हैं अ बात करते हैं तो इसमें से न Players से बन सकते हैं योन आपको हो जाता है इसमें से तीन म esco 4 marks 2 questions आपके आ सकते हैं तो यह भी overall कहीं न कहीं आपके लिए important chapter sign होने वाला है इसमें दूसेंखति मैं बताएंं 4x करेंगका उन इस तफह टैप से आ सकते हैं तर्स टेवल डॉयल है जिस तक कर देख सकते हैं अफ है यह questions इस टाइप से questions आ सकते हैं ताप यह साथ मार्स का question है यह chapter काफी बेटेज भी हो सकता है तिस आप आराम से कर लिए चार मार्स के question देखे लिए इस टाइप से इस चैप्टर को भी बढ़िया तरीके से साथ ही साथ अपने स्लेवस में सामल करिए और इसको भी साथ-साथ करिए इसमें बात कर लेते हैं चैप्टर थी में आपका जो तीन मार्स के question इस टाइप से हो सकते हैं तो सॉलिड इस टाइप से आप पूरा वीडियो पहुज करके सवानी की संभावना है आपसे ल कि बात करते हैं Bite यह क्षाइब का छैप्टन है इसमें फार इसमें आप का बनिया चार नंबर को कंप्लीट हो जाते हैं इतना है इस टाइब से कोस्टन साथ सकते हैं जो आपके एक जाम में आ सकते हैं अब बात कर लेते हैं चैप्टर 10 के बारे में चैप्टर 10 जो आपका सरकल है जिसमें तीन यहां पर पूरा कंप्लीटली देख सकते हैं डिटेल वाइड इस टाइब से कोस्टन साप के इसमें आ सकते हैं तो मैंने आपको बेटेज बताया देखिए प्रूंच इम्पोर्टन थियूरम के बात कर लेते हैं क्योंकि एक्जाम में आपने देखा होगा क्यों तो जैसे इंपांस कर लेते हैं तो जैसे इंपोर्टन थीयौं के बात कर लीटए देुर कि यह दो चाइंगल है शाइंगवें पर्टेंट कोको barking या तरीके से क्या होगा इफ लाइन पहला तो वन साइड इंडरसेक्ट ट्राइंगल यह दूसरा थियुरम देख लिए यह भी थियुरम आपके लिए काफ इंपोर्टेंट मैं कुछ थियुरम्स बता रहा हूं यह थियुरम्स काफ साथ कर सकते हैं यह त्राइंगल आप दादर टू साइड सेंगल ओपोजित है यह कुछ रहे थियुरमा बात करते हैं आगे के सेप्टर के तो आगर के चैप्टर के लिए मैं आपका पार्ट टू वीडियो डालने माला हूं जिस पार्ट टू वीडियो मैं आपका कंप्लीट कर दूँगा पार्ट टू हेल्प करने वाला हूं फिलाल के लिए तना ही आगे देख परने रहने के लिए मासाथ जुड़े रहिए वीडियो के लाइक करना